Hello friends, मैं Sunita Verma और आपका स्वागत है आपके अपने ही channel gardening tips by Sunita Verma पर। फ्रेंड्स, आज मैं आपसे शेयर करूंगी कि सर्दियों में coleus के प्लांट की देखभाल कैसे करें और कटिंग से नए नए प्लांट कैसे तैयार करें। फ्रेंड्स, जो विंटर सीज़न है इसमें फ्लावर्स तो खूब खिलते ही हैं, साथ में जो रंग बिरंगी पत्तियों वाला ये coleus का प्लांट होता है ये भी हमारे गार्डन को, जो इसकी ब्यूटी होती है गार्डन की, उसे कहीं गुना बढ़ा देता है, है ना। और इस प्लांट को ग्रो करना भी बहुत ही ज़्यादा आसान होता है। इसकी छोटी छोटी कटिंग लगाकर हम इसे ग्रो कर सकते हैं। वैसे तो ये इजी टू ग्रो प्लांट है, लेकिन फिर भी इसके जो चटकीले रंग हैं इन्हें लेने के लिए थोड़ी सी कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ता है। पहली बात है कि इसको ऐसी जगह रखते हैं जहाँ दो तीन घंटे की धूप आए। जैसे ये प्लांट है मेरा, तो इस समय दस बजे हुए हैं, दस ग्यारह के आसपास टाइम है, तो अब इसके ऊपर धूप आ रही है खूब, और उसके बाद जो है एक घंटे के बाद लगभग धूप चली जाएगी। यानी कि इस प्लांट के ऊपर दो या तीन घंटे की धूप रहती है बस, है ना। इस टाइम जो इसकी ये लीव्स दिखाई दे रही है वो तेज शाइनिंग की वजह से ही थोड़ी सी फेडेड दिखाई दे रही है, बाकी काफ़ी डार्क इसकी लीव्स हैं। और इसकी जो इसमें है पानी डालते हैं जब हम, तो हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि इसकी मिट्टी हल्की सी मॉइस्ट रहे, ठीक है। और बाकी जो फर्टिलाइज़र है, फर्टिलाइज़र तो डालते ही हैं जो भी हम दूसरे प्लांट्स को देते हैं। अब ये जो मेरा प्लांट है ना, ये काफ़ी लंबा हो गया है, है ना, काफ़ी ऊंचा हो गया, तो इसे काटने को मेरा मन तो नहीं कर रहा, लेकिन ये ना काटना पड़ेगा क्योंकि इसके बाद जो है इसकी लीव्स गिरने लगी। काफ़ी लंबा होने के बाद ये भारी हो गए ना ऊपर से, क्योंकि इसकी पत्तियां काफ़ी भारी होती है, है ना। तो मन नहीं है काटने का, लेकिन फिर भी इसकी जो टहनियाँ हैं मुझको काटनी पड़ेगी। और ये कटिंग काट कर मैं इन कटिंग्स को ग्रो करूँगी। इस वीडियो में मैं बताऊंगी कि मैं इन कटिंग्स को कैसे ग्रो करूंगी। कटिंग लगाने से पहले मैं आपको ये अपनी पुरानी कटिंग दिखाती हूँ। ये मैंने करीब दो महीने पहले इन्हें लगाया था और अब ये खूब अच्छी तरह तैयार हो चुकी, इनमें खूब अच्छी तरह डेवलप हो चुकी। ये ग्रो बैग में मैंने खुद ही इन कटिंग्स को तैयार किया था।
ये इसकी रूट्स देख रहे हैं ना आप, कितनी अच्छी तरह इसकी रूट्स डेवलप हो चुकी। इसे लगाने के लिए जो मैंने पॉटिंग मिक्स तैयार किया था वो मैं दिखाऊंगी आपको। और ये प्लांट अब मैं दूसरे बड़े पॉट में लगाऊंगी जो मैंने दोनों प्लांट्स तैयार किए हुए हैं। इसके ये पॉटिंग मिक्स में मैंने लिया है सॉयल मिक्सचर, है ना, ये सॉयल मिक्सचर है और ये कंपोस्ट, कोकोपीट और रिवर सैंड, है ना। और ये रूट पावर है, ये केमिकल है जो मैं मैं मोस्टली प्लांट्स में डालती हूँ। जो भी नई कलम लगाती हूँ ना वो उसमें डालती हूँ, क्योंकि रूटिंग हार्मोन जो दूसरा होता है जिसे हम लगाते हैं वो तो मेरे को यहाँ नहीं मिला था। तो इसे क्या करते हैं, दो चार बूंद पानी में डालने के बाद इसमें फिर हम जो अपनी कलम कटिंग्स लगाते हैं ना, उन कटिंग्स को डिप करके रख देते हैं। ये कटिंग्स है इनकी, जो ये बड़े वाली लीव्स है ना, जो नीचे की बड़ी बड़ी लीव्स है, इनको कट कर देंगे, जिससे कि इसके ऊपर ज़्यादा स्ट्रेस ना पड़े। जो हमारी कल, कलम होती है ना, तो उसमें लीव्स हमें कम से कम रखनी चाहिए जितनी, लेकिन इसमें फिर भी काफ़ी रखी है। जैसे रोज़ वगैरह में तो बिल्कुल भी कोई भी लीव नहीं रहने देते। अब इन कटिंग्स को इस लिक्विड में डाल दिया, तो काफ़ी देर इसे रखने के बाद फिर इसे उस पॉटिंग मिक्स में लगाएंगे। जो अभी पॉटिंग मिक्स दिखाया ना मैंने आपको, उस पॉटिंग मिक्स में इनको लगा देंगे। ग्रो बैग में मिक्सचर को भर दिया और मिक्सचर को भरने के बाद ये कटिंग्स लगा दी मैंने, ठीक है। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप भी अगर अपने प्लांट्स को लगाएंगे तो वो प्लांट्स आपके अच्छी तरह से ग्रो करेंगे। और हाँ, इस बात का ध्यान ज़रूर रखें कि इनमें जो है, इन कलम में पानी कम से कम डालें, बस हल्के पानी का स्प्रे किए करें। और ये जो ग्रो बैग है इनमें मैंने काफ़ी बड़ा नीचे होल किया हुआ है। और फ्रेंड्स, आप भी अपनी कटिंग इसी तरीके से ग्रो करें। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। Thank you very much.